So hello and welcome back everyone to this another beautiful सा वीडियो। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Formation and registration of NGO के ऊपर। ये चैप्टर सेवन होगा आपके एसबीसी वाले सब्जेक्ट में। इस चैप्टर में लगभग तीन ही टॉपिक है देखने के लिए। सबसे पहला टॉपिक होगा आपका एनजीओ, ठीक है, एनजीओ। दूसरा टॉपिक होगा आपका ट्रस्ट, ठीक है। तीसरा होगा आपका एनजीओ ट्रस्ट सोसाइटी। तो अब कभी कभार जो है ना, हम लोग एज अ नॉर्मल स्टूडेंट यार इस ये अपने को लगता है कि यार ये एनजीओ भी एक है, ट्रस्ट भी एक है, सोसाइटी भी एक ही है, एक ही चीज़ है ये सब, ये अलग नहीं है। तो इस मिथ को आज दूर करने के लिए मैं आया हूँ कि यार ये एक दूसरे के साथ अलग क्यों है, एक दूसरे से अलग क्यों है, एनजीओ क्यों डिफरेंट है ट्रस्ट से। अगर एनजीओ से सब कुछ हो जाता तो ट्रस्ट क्यों खोलना पड़ता, और अगर ट्रस्ट से सब कुछ हो जाता तो सोसाइटी का क्या ज़रूरत था, राइट। तो इनके अलग अलग पर्पसेस है, अलग अलग एडवांटेजेस है, समझ में आ रहा है। तो वो हम लोग जानने वाले। तो आज का टॉपिक हम लोग पकड़ने वाले एनजीओ। अब ये जो एनजीओ वाला टॉपिक होगा ना, वो पूरा पूरा कंप्लीट नहीं हो पाएगा, थोड़ा थोड़ा कंप्लीट होगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बाद में देखेंगे, एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस होता क्या है, ये सब कुछ जो है इस बार हम लोग यहीं पे देखने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एनजीओ कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ट्रस्ट एंड सोसाइटी भी छोटा छोटा टॉपिक है, वहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो सबसे पहले आज का बढ़िया सा टॉपिक आने वाला है एनजीओ। उससे पहले अगर आप नए सब्सक्राइबर हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए चैनल को, एंड अगर आप हमारे पुराने साथी हैं तो ज़रूर लाइक कीजिए वीडियो को। Without liking this video you are not going anywhere bro, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं भैया। सबसे पहला टॉपिक होगा एनजीओ। अब एनजीओ का टॉपिक हम लोग कहीं दूर गगन से करने वाले हैं, ठीक है। आ, हम लोग, मैंने एक बनाया था, निकालते हैं, हाँ जी। जैसे यार ये एनजीओ वगैरह का नाम आता है ना, तब अपने दिमाग में एक चीज़ तो ज़रूर आता है, वो है रतन टाटा जी, ठीक है। क्योंकि भाई साहब बहुत ज़्यादा चैरिटेबल वाले कार्य में व्यस्त रहते हैं। He does a lot of charity in India, right. तो कभी भी दिक्कत हो जाए, और भाई मोदी भाई साहब जो है ना, मोदी जी, मोदी जी भी कोई डिसीजन नहीं लेते इनके परमिशन के बिना, परमिशन नहीं सजेशन के बिना, ये सत्य है, समझ में आ रहा है। आज एक बात आपको बताता हूँ मैं, आपको लगता होगा कि यार ये इंडिया जो है ये पूरा इंडिया सिर्फ मोदी साहब चला रहे हैं। नहीं बेटा, ऐसा नहीं होता है। ये सबसे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, ठीक है। उसके बाद ये अपना बताइए ना, सिर्फ एक एक थोड़ी ना है, बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट है। उसके अलावा अपना ये मुकेश भाई, ठीक है, इन सब के साथ बैठ के मीटिंग करते हैं मोदी साहब, फिर सोचते डिसाइड करते हैं कि क्या करना चाहिए, कैसे दूसरे कंपनी से आ, हम लोग बेटर हो सकते हैं, इंडिया बेटर कर सकता है, चाइना से बेटर कैसे हो सकता है, क्या क्या हम लोग सप्लाई करना चाहिए, क्या क्या इंपोर्ट करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इनसे एडवाइस लिया जाता है भैया।
ये सत्य बात है। तो ये कंट्री है ना, ये यही लोग चलाते हैं कंट्री को, ये आपको पता नहीं होता, आपको पता नहीं चलेगा। जब लॉ चेंज करना होगा वो लोग लॉ चेंज कर देंगे। ये जो ये जो बंदा है ना, इसके पास इतना पावर है, वो कंपनी एक्ट चेंज करवा सकता है भैया, ठीक है। अब पूरा एक्ट तो नहीं चेंज करवाएगा, अभी क्वेश्चन तो उठने वाला है, तो एक दो प्रोविजन हटा देगा। जब इसको लगेगा कि हटना चाहिए, ये हटा देगा। और अपने को लगे भैया एमसीए हटा रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, नहीं बेटा ये हटा रहे भाई साहब, कौन? रतन टाटा। अब इसको लेकर बहुत सारे स्टोरीज भी है मेरे दिमाग में कि आपको मैं बोल सकता हूँ कि भैया ये ये स्टोरी घटना घटा जब इन्होंने एक प्रोविजन जो है वो हटा दिया था कंपनीज एक्ट से, वो सारे जो है ना बाद में डिस्कस करेंगे, समझ में आ रहा है? किसी और दिन एक प्राइवेट वीडियो निकाल के अच्छे से जो है इसको एक्सप्लेन करके कि भैया हुआ क्या था ये वो एक्सप्लेन करूंगा मैं। लेकिन आज के वीडियो में ज़्यादा टॉपिक से भटकेंगे नहीं, हम लोग एनजीओ के ऊपर फोकस करेंगे। तो बात ऐसा है कि ये जब एनजीओ के बारे में बात करते हैं हम लोग, एनजीओ मतलब चैरिटी, चैरिटी मतलब रतन टाटा जी, समझ में आ रहा है? इस प्रकार का दिमाग में आता है, right. So will start with it. अब एनजीओ जो है ये कंपनीज एक्ट के तहत इसको हम लोग जानते हैं एज सेक्शन एट कंपनी। तो section eight company is equals to charitable company, that is the NGO we are talking about. Understood? हाँ जी, we are talking about this NGO, that is the section eight company. अगर आपको एनजीओ खोलना है तब आपको रजिस्टर करवाना होगा, रजिस्टर करवाना होगा under the companies act, companies act 2013, ठीक है, under section eight of the companies act 2013। Section eight मतलब चैरिटेबल कंपनी, समझ में आ रहा है? अब अब मतलब कोई हर कोई रीजन की वजह से आप चैरिटेबल कंपनी नहीं खोल सकते, तो आपका कोई आपका कोई स्पेसिफिक रीजन होगा कि क्यों आप सेक्शन एट कंपनी खोलना चाहते हो। तो वो रीजन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला रीजन तो ऐसा होगा कि भैया आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स साइंस, आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स एजुकेशन, आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स कॉमर्स, आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स आर्ट्स, आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स रिसर्च, आप डोनेट करना चाहते हो टूवर्ड्स बताओ ना रिलीजन। तो ये सारे कुछ जो है आपको मैंने एग्जाम्पल बताया कि इन सब एरियाज में अगर आप डोनेट करना चाहते हो तभी जाके आप सेक्शन एट कंपनी खोल पाओगे। इसका मतलब ये है कि सेक्शन एट कंपनी का जो ऑब्जेक्ट होता है ना, वो ऑब्जेक्ट इन्हीं इन्हीं में से एक को होना पड़ेगा। अब ये तो एग्जॉस्टिव नहीं है लिस्ट, इंक्लूसिव लिस्ट है, यहाँ पे और भी जाता रहेगा, समझ में आ रहा है ना। तो यही कुछ जो है आपको करने के लिए, ऐसा नहीं कि funding to terrorist activity, funding to terrorist activities in Jammu and Kashmir, इसके लिए हम लोग सेक्शन एट कंपनी चाहिए, ऐसा नहीं रजिस्टर कर सकते आप लोग, समझ में आ रहा है ना। हाँ जी, Fund raising for people in Europe नहीं बेटा, ऐसा नहीं। इंडिया के लिए भैया, इंडिया सेक्शन एट कंपनी ठीक है? अच्छा। अब थोड़ा इधर पे डेफिनेशन दे के रखे, एक बार पढ़ लेंगे। हम लोग बोले इधर पे, बहुत ब्यूटीफुल सा लिखा है चीज़, पता नहीं किसने लिखा है। Company incorporated for promoting commerce art science sports education research social welfare religion charity protection of environment और एनी सच अदर ऑब्जेक्ट इन्हीं में से कुछ, ठीक है? या फिर ऐसे ही कुछ और ऑब्जेक्ट की वजह से अगर आप खोलना चाहते हो, तब आप खोल सकते हो। Provided the profit if any अच्छा ये तो बहुत बढ़िया बात है कि इनमें से जो भी प्रॉफिट होगा, जैसे ही आप सेक्शन एट कंपनी खोलोगे, इसमें जितना भी आप प्रॉफिट करने वाले हो, जो भी हो आपका काम धाम, जो भी आप प्रॉफिट करने वाले हो, वो पूरा प्रॉफिट, क्योंकि आप डोनेशन तो लोगे, राइट? एनजीओ है, डोनेशन तो मिलेगा। सोनू सूद जी को डोनेशन मिला बीस करोड़ रुपए का उनके एनजीओ को, राइट? उनमें से उन्होंने यूज़ किया अराउंड वन परसेंट, बाकी यूज़ नहीं किया उन्होंने। मतलब 1.8 करोड़ समथिंग ऐसा कुछ उनका आंकड़ा था जो near by 1.8 crore near near to one one point eight crore उन्होंने यूज़ किया, बाकी यूज़ नहीं किया। जो अभी फेमस चल रहा है चर्चा न्यूज़ में न्यूज़ में ये बहुत चर्चा चल रहा है अभी कि भैया 20 करोड़ रुपए आपका एनजीओ को मिला है, बताओ आपने इतना कम खर्चा काहे किया है? एक बात बता भाई मेरे 20 करोड़ रुपए है, पेंडेमिक ख़त्म हो चुका है क्या? हाँ जी, थर्ड वेव आने वाला है, वेट करो, करेंगे खर्चा। एक अच्छा एनजीओ का ऐसा भी है कि भैया एक पर्टिकुलर ईयर में आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है, आपका जितना भी डोनेशन है उसमें से एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो आपको इन्वेस्ट करना ही होता है, मतलब वो आपको खर्चा करना ही होता है। समझ में आ रहा है ना? ऐसा नहीं कि खर्चा नहीं कर सकते। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। बहुत सारे लोग कहेंगे कि भैया क्वेश्चन क्यों कर रहे हो आप, क्वेश्चन क्यों कर रहे हो आप, उसका मर्जी वो कब करे नहीं करे। नहीं, क्वेश्चन तो कर सकते हैं हम लोग, क्वेश्चन में कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये इन दी लॉ है। According to the law we can question कि आपने इतना कम खर्चा क्यों किया है। ठीक है, अब जो अनपढ़ गवार होंगे ना उनको लगेगा भैया काहे पूछ रहे हो आप, भैया लॉ में लिखा है, ठीक है, एट पर्टिकुलर अमाउंट आपको खर्चा करना है। अच्छा, जो भी हो, एक साल में एक पर्टिकुलर अमाउंट खर्चा करना है, वो एक साल अभी बीता नहीं है, छः महीने से उनको डोनेशन मिला, अभी प्लस छः महीने है, तो छः महीने में वो खर्चा करेंगे, वो हॉस्पिटल बना रहे, क्या बना रहे, नहीं बना रहे, वो करेंगे, प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स देंगे। तो इन सब में परो मत भैया, हम तो सपोर्ट करते हैं सोनू सूद जी को, क्योंकि बहुत बड़े बहुत बड़े बड़े टेररिस्ट जो है, so what Bollywood mafias and the other people around, okay, many industrialist company के मालिक जो है वो लोग भी बहुत सारे हैं ऐसे, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी है जो बहुत इलीगल तरीके से पैसा कमाते, लेकिन डोनेशन नहीं करना है किसी को, किसी को डोनेशन नहीं करना। तो भैया उन्होंने डोनेट कर रहे हैं ना, तो उनको करने दो कुछ। पैंडेमिक के समय वो आए आगे आके बहुत कुछ किए, right. So don't have a black heart for him okay I would say that he is doing a fantastic job और इतना ज़्यादा पैसा अगर आपके पास, मैं एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है? दुनिया में सभी चोर होते हैं, आप भी चोर हो, किसी ना किसी प्रकार से आप भी चोर हो। एक बात सुनो, अगर आपको किसी ने हंड्रेड करोड़ दे दिया ना तो आप ज़रूर कोशिश करो कि भैया यहाँ में से थर्टी परसेंट टैक्स ना दे के कुछ ना कुछ बचा के इधर उधर कर के उधर उधर कर के हम लोग सेविंग कर ले। अब बात ऐसा होता है, तभी हम अपने को मतलब शर्मिंदगी महसूस होता है कि जब हम लोग ये कार्य सफल से नहीं कर पाते। इंडिया में हर कोई करता है ये ये टैक्स का चोरी जो है, हर कोई करता है, हर कोई करता है टैक्स का चोरी, समझ में आ रहा है? जो सफल हो जाता है, वो बहुत ब्रॉड स्माइल लेके घूमते हैं, समझ में आ रहा है ना? जो सफल हो जाते हैं इस चीज़ में तो ये हर कोई करता है। लेकिन जो पकड़े जाते हैं, उनको हम लोग ऐसे देखते कि भैया जैसे हम करते ही नहीं। टैक्स चोरी हर कोई करता है, हर कोई करता है, कोई भी शरीफ नहीं है। और सिर्फ़ इंडिया में नहीं, हर कंट्री में होता है ये चीज़। समझ में एक सीईओ को अपॉइंट किया जाता है इसी चीज़ के लिए, भैया टैक्स कैसे बचाए, बताओ बताओ टैक्स कैसे बचाए। हाँ जी, टैक्स कैसे बचाए बताइए ना। अमिताभ जी को एक बार पकड़ा गया था फॉर एग्रीकल्चरल इनकम, बोले कि आपका कहाँ से एग्रीकल्चर भाई? तो उन्होंने भी ऐसा छुपाया था, बोले कि हम खेती करते हैं, ऐसा ऐसा खेती है हमारा, ठीक है। तो ऐसा बोला गया था, तो ये बहुत पुराना चीज़ है। तो मतलब इन शॉर्ट में बोलना चाहता हूँ कि भैया टैक्स का जो चोरी है वो सभी करते हैं, दिक्कत तभी है जब कोई कोई लोग पकड़े जाते हैं। Okay, so where was I, profit. तो जितना भी प्रॉफिट आपका होगा इस एनजीओ से, वो पूरा प्रॉफिट आपको इन्हीं ऑब्जेक्ट में, में इन्वेस्ट करना होगा, इस बात का ध्यान रखिए। सिर्फ जो भी आपका प्रॉफिट होगा वो प्रॉफिट जो है आपको इन्हीं ऑब्जेक्ट में से किसी ऑब्जेक्ट में आपको, जो भी ऑब्जेक्ट होगा आपके एनजीओ का, उसमें आपको इन्वेस्ट करना होगा। किसी तीसरे प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने जो है, आ, आपने एनजीओ खोला है इन्वायरमेंट बचाने के लिए, इन्वायरमेंट को बचाने के लिए, ठीक है, इन्वायरमेंट को बचाने के लिए आपने खोला है, तो आपने इस बिजनेस में से जो भी आपको प्रॉफिट हुआ होगा, जो भी कलेक्शन हुआ होगा, आप अगर वो कलेक्शन जो है किसी तीसरी चीज़ में, आप किसी तीसरे कंपनी में फंड कर रहे हो, कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर रहे हो, कोई और ही ऑब्जेक्ट है उस कंपनी का, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते आप, ठीक है। आप कहीं और जगह पे इन्वेस्ट नहीं कर सकते जहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट ही नहीं है। अगर आपका कंपनी का ऑब्जेक्ट है इन्वायरमेंट के पर्पज़ के लिए, तो इन्वायरमेंट के पर्पज़ के लिए जो भी इन्वेस्टमेंट करना है आप कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा किसी और ऑब्जेक्ट में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, इस बात का ध्यान रखना है। If any or other income is applied for promoting only the object of the company, ठीक है, such a company is a non profit body as akin to a NGO, समझ में आ रहा है, जिसको हम लोग कहते हैं सेक्शन 8 कंपनी, समझ में आ रहा है। अब कुछ फीचर्स देख लेंगे हम लोग सेक्शन 8 कंपनी का, बहुत बढ़िया चीज़ है। बोले कि ये फॉर्म किया जाता है प्रमोट करने के लिए क्या? Commerce, arts, science, sports, education, research, social welfare, religion, charity, such other object, ठीक है। उसके अलावा बोले पॉइंट नंबर टू में कि the profit if any are applied in promoting its object, मतलब जो भी प्रॉफिट हुआ, अगर हुआ प्रॉफिट तो, तो वो अप्लाई करोगे आप सिर्फ अपने ऑब्जेक्ट को प्रमोट करने के लिए, उसके अलावा कुछ नहीं। It prohibits the payment of dividend to its member. भैया डिविडेंड नहीं दे सकते आप अपने मेंबर को, इस बात का ध्यान रखना है, डिविडेंड नहीं दे सकते। सेक्शन एट कंपनी से कभी भी आपको डिविडेंड नहीं मिल सकता। क्यों नहीं मिल सकता सर डिविडेंड, इसका रीजन बताइए ना भैया, डिविडेंड दिया क्यों जाता है? डिविडेंड दिया क्यों जाता है? डिविडेंड दिया जाता है, अच्छा किसको दिया जाता है? शेयर होल्डर्स को दिया जाता है। शेयर होल्डर्स कौन? मालिक ऑफ the company. क्यों दिया जाता है? शेयर होल्डर को इंप्रेस करने के लिए। सेक्शन एट कंपनी का मोटो नहीं है ये कि शेयर होल्डर को इंप्रेस किया जाए, उनका यही, उनको फर्क नहीं पड़ता शेयर होल्डर क्या फील कर रहा है, बात सिर्फ इतना ही है, उनको क्या करना है, इन्वेस्ट करना है towards the object of the, बताओ ना, towards the object of the company, उसका ऑब्जेक्ट जो है वो, तो उसका ऑब्जेक्ट क्या है सेक्शन एट कंपनी का? अगर इन्वायरमेंट को बचाना है उसी में पैसे इन्वेस्ट कर सकते, उस पैसे को जो उनको प्रॉफिट हुआ है उसको डिविडेंड के तौर पे नहीं दे सकते, क्योंकि यहाँ पर बोल रखा है कि जो भी प्रॉफिट हो वो सिर्फ अपने ऑब्जेक्ट को प्रमोट करने के लिए आपको खर्च करना होगा, आप खर्च नहीं कर सकते किसी और वे में। तो इसलिए याद रखना डिविडेंड भी नहीं मिलने वाला आपको, समझ में आ रहा है। चार नंबर पॉइंट बोले कि the name of the company can be incorporated without using the word limited और private limited as the case में भी, ठीक है। तो आप अगर आपका कंपनी है ऐसे सेक्शन एट कंपनी है तो उसमें आप लिमिटेड या फिर प्राइवेट लिमिटेड ना लगाओ तब भी चलेगा। There is no requirement of any minimum paid of capital, it is exempted from stamp duty registration. Wow, और one person company can not function as a section eight company, ये मतलब डिफरेंस बता दिए। वन पर्सन कंपनी क्या ओपीसी, ये अलग होता है ओपीसी। तो अगर आप ओपीसी खोल के बोल रहे हो कि भैया सेक्शन एट कंपनी अपना, नहीं, सेक्शन एट कंपनी आपको अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। यहाँ पर एक बढ़िया चीज बताए, section eight company has its independent corporate legal entity similar to private company and public company. तो सेक्शन एट कंपनी में क्या बताओ, इंडिपेंडेंट कॉर्पोरेट लीगल एंटिटी है, वो कॉर्पोरेट वेल। ऑब्वियसली भैया ये सेक्शन कंपनी एट कंपनी भी तो एक बॉडी कॉर्पोरेट है, कंपनी है मतलब बॉडी कॉर्पोरेट है। बॉडी कॉर्पोरेट के पास क्या है बताओ, सेपरेट लीगल एंटिटी वाला चीज, क्या चीज, feature, feature of a body corporate है ये, समझ में आ रहा है, characteristics of a body corporate है ये। ओके, क्या है, सेपरेट फ्रॉम इट्स इनकॉर्पोरेटर्स, तो ये सेपरेट लीगल एंटिटी है, similar to private company and public company. Company और a limited liability partnership and hence enjoy, मतलब यही बात है, पब्लिक कंपनी और a limited liability partnership and hence enjoy credibility of the eye of the public, ठीक है। ये कुछ फीचर्स है, और भी फीचर्स हम लोग बुक में से देखने वाले हैं। आपको समझ आ रहा होगा, बहुत ईजी वाला चीज़ है, राइट।
अब एग्जाम्पशंस देख लेते क्या क्या एग्जाम्पशन मिला है। भयानक एग्जाम्पशन है। कंपनी सेक्रेटरी चाहिए नहीं अपने लिए, अपने लिए बहुत दुख की बात है भैया, कंपनी सेक्रेटरी नहीं चाहिए आपको, मैंडेटरी नहीं है। No need for minimum share capital का भी मैंडेटरी नहीं है। शॉर्टर नोटिस भेज सकते हो आप एजीएम के लिए, ये हम लोग डीपली पढ़ने वाले, जहाँ पे हम लोग बुक में से मार्किंग कराएंगे वहाँ में से, ठीक है। एजीएम, एजीएम के लिए, एजीएम, एजीएम के लिए याद रखना अपने को 21 डेज का क्लियर नोटिस देना होता है, लेकिन इन केस ऑफ एनजीओ ना, सेक्शन 8 कंपनी, हम लोग 21 डेज से कम डेज का भी नोटिस दे सकते हैं। No necessary, no necessity to record minute of meeting. अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे सर ये 21 डेज से कम का नोटिस तो हम लोग कंपनी, नॉर्मल कंपनी के, अ, तौर पे भी दे सकते हैं। हम बोले यस, उसका आंसर यही है कि हाँ, अगर आपका नॉर्मल कंपनी है तब भी आप 21 डेज से कम डेज में से आपको, मतलब डेज का आप नोटिस दे सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको अलग से परमिशन लेना होगा शेयर होल्डर्स से। समझ में आ रहा है? शेयर होल्डर्स से अलग से परमिशन लेना होगा कि भैया हम चाहते हैं कि 21 डेज से कम के डेज का नोटिस भेजे हम लोग आपको। शेयर होल्डर्स ने यस बोला तो ठीक है, लेकिन सेक्शन 8 कंपनी के लिए वो नोटिस वगैरह या फिर, अ, शेयर होल्डर्स से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उनके पास है ये हक कि वो शॉर्टर नोटिस दे सकते हैं, ठीक है। No necessity to record minute of meeting unless required. समझ में आ रहा है? तो मिनट्स जो है वो आपको मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है in case of section 8 company, अगर ज़रूरत हो तब कर सकते हो। दो डायरेक्टर से चल जाएगा, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पशन है regarding first meeting and board meeting. पहला मीटिंग जो होता है कंपनी का एंड बोर्ड मीटिंग जो होता है उसमें एग्जाम्पशन है। इनमें डिटेल हम लोग पढ़ने वाले, सिर्फ मैं आपको हेडिंग बता रहा हूँ कि क्या-क्या बेनिफिट्स है। ये एग्जॉस्टेड लिस्ट नहीं है, इंक्लूसिव लिस्ट है, और ज़्यादा हम लोग देखने वाले जैसे मटेरियल से पढ़ेंगे। अभी आपको सिर्फ एक ब्रीफ मैं आइडिया दे रहा हूँ कि एनजीओ होता क्या है, समझ में आ रहा है ना। तो बोर्ड मीटिंग में छूट मिलता है, फर्स्ट मीटिंग में छूट मिलता है। सर करने का ज़रूरत नहीं होता है क्या? नहीं होता है, करना तो होगा, लेकिन कब क्या वो हम लोग आगे जाके देखेंगे। डायरेक्टरशिप जो है ना, 20 कंपनी से ज़्यादा डायरेक्टर, मतलब वो तो हम लोग नॉर्मल कंपनी से एक्ट में भी देखे कि भैया अगर आप सेक्शन 8 कंपनी में हो तो आप अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल सेक्शन 8 कंपनी में रह सकते हो एज अ डायरेक्टर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये ब्रीफ एग्जाम्पल था आपका एनजीओ का। एनजीओ का पूरा आपको समझ में आया, फीचर्स वगैरह बता दिए, एग्जाम्पशन भी बता दिए, फीचर्स भी बता दिए, रतन टाटा जी के बारे में भी बता दिए। अब एक चीज़ सुनो, इसका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो हम लोग मटेरियल से देखने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जल्द ही आने वाला है नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। आज का वीडियो यहीं तक एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो फटाफट आ जाएगा, उस वीडियो में हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे एनजीओ, ठीक है। Thank you so much everyone, happy learning guys, bye bye and take care.